इस वीडियो में हम एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे कि जो रूट वाले factorization जब होता है तो उसमें कॉमन कैसे लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये वीडियो रिक्वेस्ट किया था, तो ये है क्या मैं आपको बताता हूँ। देखो, हमारे पास इस तरह से एक पॉलिनोमियल होता है, एक बहुपद। जब हम इसका factorization करते हैं, इसके गुणनखंड करते हैं, तो इस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग होती है, यानी इसको इस तरह से लिखते हैं और फिर ऐसे इसका factorization करते हैं। मैंने इसको ऐसे कैसे लिखा है, ये एक अलग ही कॉन्सेप्ट है। अगर मैं यहाँ पे समझाना शुरू करूँगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आप उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप उसको देखना, आपको पता चल जाएगा कि जो रूट वाले पॉलिनोमियल्स होते हैं उनको कैसे फैक्टराइज करते हैं, यानी इस तरह से कैसे इनका गुणनखंड करते हैं। अभी इस वीडियो में जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ ये है कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये है root two x plus six. यहाँ से रूट टू कॉमन कैसे आया है और ये अंदर कैसे बचा है, ये आप इस वीडियो में सीखेंगे। ओके, तो वन बाय वन हम इन्हें करेंगे और मुझे उम्मीद है कि एक बार ये पूरा समझ जाएं तो फिर आपको इसमें कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। देखिए, root two into root two, ये क्या होता है? Root two into root two होता है टू। जब भी रूट में एक जैसे होते हैं तो ये टू हो इस तरह से आता है। अगर हम root three into root three का मल्टीप्लाई करें तो ये होता है थ्री। आप समझ गए? इसका ये मतलब हुआ कि अगर कहीं पर थ्री लिखा है और मैं इससे रूट थ्री बाहर ले लूँ तो अंदर रूट थ्री बचेगा। या अगर कहीं पे लिखा है सिक्स तो सिक्स होता है टू इंटू थ्री। तो अगर मैं सिक्स में से रूट टू बाहर लेता हूँ मान लीजिए, तो अंदर क्या बचेगा? तो देखो, सिक्स का मतलब ये है टू इंटू थ्री। इसमें से अगर रूट टू में बाहर लेता हूँ तो टू से रूट टू बाहर आया, रूट टू बचा और थ्री का थ्री एज it is आ जाएगा। ठीक है ना? यानी आप इसको लिख सकते हैं रूट टू और ये हुआ थ्री रूट टू। और इसी में से यानी सिक्स में से ही अगर हम रूट थ्री बाहर लें तो सिक्स तो होता है टू इंटू थ्री। इसमें से अगर हम रूट थ्री बाहर लें तो देखो टू तो एज it is आएगा, लेकिन थ्री में से रूट थ्री बाहर लेंगे तो रूट थ्री अंदर बचेगा। ये ध्यान में रखना आप, क्लियर? और अब इनको हम करते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले है root two x plus two. इसमें से अगर हम रूट टू कॉमन लेते हैं तो अंदर बचेगा, देखो ये एक्स है और टू में से रूट टू जब बाहर आता है तो रूट टू बचता है। बताया था ना मैंने अभी कि टू में से अगर रूट टू बाहर आए तो रूट टू बच जाता है। क्यों? क्योंकि जो टू होता है ये root two into root two होता है। तो इस दो रूट टू हैं, अगर एक रूट टू बाहर आ गया, एक रूट टू अंदर बच गया, इसीलिए ये ये हो गया है।
अब ये है जैसे, तो ये भी ऐसे ही होगा कि root five x plus five है, यहाँ से हम अगर रूट फाइव कॉमन लें तो अंदर बचेगा एक्स प्लस रूट फाइव, ठीक है, इनको यहाँ पे लिख देते हैं। इसके बाद ये है, तो यहाँ अब हमने कॉमन लेना है। देखो ये है root two x plus six, जब हम इससे कॉमन लेंगे तो देखो सिक्स होता है टू इंटू थ्री, तो जब हम इससे रूट टू कॉमन लेंगे तो ये तो एक्स यहाँ पे आ गया, और देखो रूट टू से टू से रूट टू बाहर आया तो रूट टू अंदर बच गया, but three as it is आ गया यहाँ पे, ठीक है ना, तो उसको हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री रूट टू ये आ जाएगा। अब ये है, यहाँ से क्या कॉमन आएगा, देखो इसको भी लिखते हैं root three x square plus six x. देखो अब यहाँ पे जो सिक्स है उसको थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिखेंगे तो सिक्स होता है टू इंटू थ्री और ये एक्स एज it is, ठीक है। अब यहाँ आप देखो रूट थ्री कॉमन लेंगे, क्यों? क्योंकि थ्री में भी होता है ना, थ्री क्या होता है, थ्री होता है root three into root three, तो ये समझो कि थ्री दो बार रूट थ्री है और एक बार हमने बाहर ले लिया, एक बार अंदर बचेगा। देखो साथ में यहाँ पे एक्स भी वैसे कॉमन है, तो ये रूट थ्री बाहर आया, एक्स बाहर आया, तो यहाँ तो केवल एक्स बचेगा, प्लस आया टू एज it is आएगा, और थ्री में से रूट थ्री बाहर आया तो रूट थ्री बच गया, एक्स भी बाहर आ गया, तो ये हो गया, ठीक है ना। ये जो है यहाँ पर क्या होगा, root seven x plus fourteen, देखो फोर्टीन होता है सेवन इंटू टू, ठीक है। अब देखो इसमें भी है ना सेवन है, यानी दो बार इसमें रूट सेवन है, तो रूट सेवन कॉमन लिया, यहाँ एक्स बचा, ये टू एज एज it is आया, और जो ये सेवन है ये रूट सेवन यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि हमने रूट सेवन बाहर ले लिया है। अब ये है, यहाँ देखो ये है root six x plus root ten, तो root six x plus root ten ये बड़ा आसान है, क्यों? क्योंकि दोनों ही रूट में है। तो इसको सिंपली क्या करेंगे, देखो सिक्स होता है टू इंटू थ्री और टेन होता है टू इंटू फाइव, तो आप देख सकते हैं ना दोनों में रूट टू कॉमन है, तो यहाँ बचा रूट थ्री एक्स और यहाँ बचा रूट फाइव। अब ये है two root two x plus four, okay. देखो यहाँ पे क्या कॉमन है, एक तो टू कॉमन है, हम ये देख सकते हैं टू कॉमन है, ये है root two x plus two, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि हमें कुछ और यहाँ पे लेके आना हो, तो एक तो ये है बिल्कुल सही है, आप इतना भी इसको लिख सकते हैं, लेकिन अगर अंदर कुछ और हमें लेके आना है तो क्या हो सकता है, देखो इसके लिए आप यहाँ पर देखो ये है टू रूट टू और फोर को भी हम लिख देते हैं टू इंटू टू, है ना, टू इंटू टू लिख देते हैं। अब ध्यान से देखो यहाँ पे टू तो दोनों में कॉमन है, साफ दिख रहा है, तो ये तो बाहर आ गया है, ये समझो। अब ये जो रूट टू है ये इसमें भी है और इसमें भी है, है ना, यहाँ पे तो साफ आपको दिख ही रहा है, लेकिन यहाँ भी रूट टू है, है ना। फिर टू क्या होता है, दो बार रूट टू, तो एक बार बाहर ले लिया, एक बार अंदर ही रहेगा वो, तो यहाँ एक्स बचा, ये टू तो बाहर आ गया था और ये यहाँ पर आ जाएगा रूट टू। तो ध्यान रखना ये भी सही है और ये भी सही है, डिपेंड करता है कि हमें अंदर चाहिए क्या। अगर इतना चाहिए तो ठीक है, और ये है तो इस तरह से इसका होगा। मैं यहाँ पे ये ये वाला लिख देता हूँ क्योंकि ज़्यादातर टाइम मुझे लगता है कि इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। टू क्लियर है ना, ये ध्यान रखना। अब यहाँ पर देखो ये है two root two x square plus six x. यहाँ पे एक तो टू कॉमन है, अलग अलग तरीके से हो सकता है ये टू एक्स, एक्स तो खैर है ही कॉमन, तो टू अगर हम टू एक्स कॉमन लेते हैं तो यहाँ तो बचा रूट टू, एक्स बचा, अच्छा एक्स बाहर आ गया, ठीक है ना, दो एक्स थे, एक एक्स ये बचा, यहाँ का एक्स बाहर आ गया, और सिक्स में से टू बाहर आ गया तो थ्री बचा, तो ये तो है इसका। इसके अलावा यहाँ पर हो सकता है कि रूट टू कॉमन हो, केवल और केवल रूट टू, तो उसके लिए काम करते हैं, इस सिक्स को हम लिखते हैं टू इंटू थ्री। अगर हम यहाँ से रूट टू एक्स कॉमन लेते हैं तो अंदर क्या बचेगा, तो ये तो बचा टू, ये एक्स, और यहाँ से हमने रूट टू बाहर ले लिया है तो एक रूट टू अंदर बच गया, एक्स भी बाहर ले लिया और साथ में थ्री भी बच गया, ठीक है ना। वैसे थ्री पहले लिखते हैं तो मैं लिख रहा हूँ three root two, three root two, तो इसका ये भी है, वैसे ज़्यादा सही इसका ये वाला है, लेकिन अगेन डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में क्या रिक्वायरमेंट है, तो ये ध्यान रखना। दोनों ये सिमिलर हो रहे थे इसलिए मैंने लास्ट वाले को चेंज कर दिया है। और अब अगर ये है हमारे पास तो कैसे करेंगे इसको, two root three x plus three root two. देखो यहाँ अगेन इसका कई तरह से हो सकता है, दोनों में रूट टू कॉमन है, क्यों? क्योंकि इसमें भी रूट टू है, आप जानते हैं ना कि टू में दो बार रूट टू होता है। तो अगर हम यहाँ से कॉमन लेते हैं रूट टू तो अंदर क्या बचेगा, रूट टू यहाँ बचेगा, ये तो एज it is आ जाएगा, और रूट टू क्योंकि बाहर ले चुके हैं तो ये बचेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं root two into root three root six होता है एक्स। एक तो ये है, इसके अलावा रूट थ्री दोनों से कॉमन ले सकते हैं आप, क्योंकि कॉमन आ रहा है। रूट थ्री यहाँ से भी कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से भी कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ अंदर बचेगा टू एक्स, यहाँ से जब रूट थ्री लेंगे तो रूट थ्री अंदर बच जाएगा एक, और ये रूट टू साथ में ये आ जाएगा, तो ये हो जाएगा root three two x plus root six. Clear? और इसका एक और है जो कि सबसे बेस्ट है इसका, कि दोनों से रूट टू कॉमन है और रूट थ्री भी कॉमन है, है ना, क्योंकि रूट टू इसमें भी इसमें भी है। देखो इसमें भी रूट टू है ना, क्योंकि रूट टू है तो यानी दो बार रूट टू है इसमें, और रूट थ्री यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो दोनों ही कॉमन है। रूट टू बाहर आया तो अंदर रूट टू बचा, रूट थ्री बाहर आ गया और एक्स भी यहाँ पे अंदर बचा, प्लस थ्री से रूट थ्री बाहर आ गया, एक रूट थ्री अंदर बच गया और रूट टू बाहर आ गया। तो ये हमारा आंसर। और root two into root three को आप मल्टीप्लाई भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो, रूट सिक्स हो जाता है और ये root two x plus root three. Alright, तो I hope आपको ये सब समझ आया होगा। कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.